आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो गाइस, हमारे पास यह क्वेश्चन दे रखा है y equal to x cube log of log of one plus x then y double dash यानी डबल DIFFERENTIATION ऑफ y और उसमें हमको वैल्यू डालनी है x इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ हमको y क्या दे रखा है, यहाँ y हमको दे रखा है x cube log of log one plus x। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ देखें तो एक तरह से ये हमें दे रखा है y equal to f x into g x। तो यहाँ पे हम DIFFERENTIATION लेंगे of y with respect to x, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, f डैश x को हमको लेना पड़ेगा, जी x हम कांस्टेंट मानेंगे प्लस फिर g डैश x और एफ एक्स कांस्टेंट की तरह मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ भी इसी एक्सप्रेशन को हम यूज करेंगे। एक और प्रॉपर्टी हम यहाँ पे यूज करेंगे कि अगर हमें y दे रखा हो f ऑफ जी x के बराबर, तो हमें क्या करना पड़ता है, तब हमें अगर DIFFERENTIATION करना हो तो y डैश x हमारे पास या y डैश हमारे पास बराबर हो जाता है f डैश x और उसके अंदर वैल्यू आती है जी एक्स की इंटू हमारे पास आता है g डैश x। तो इसको हम यहाँ पे यूज करना स्टार्ट करते हैं। y एक्सप्रेशन हमारे पास है x cube into log of log one plus x, x cube log of log one plus x। अब यहाँ DIFFERENTIATION करना स्टार्ट करते हैं तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हमारे पास हो जाएगा y डैश इक्वल टू, यहाँ पहले हम log of log one plus x को हम मान लेते हैं कांस्टेंट और यहाँ पे DIFFERENTIATION कर देते हैं x क्यूब का, तो जो हमारे पास हो जाएगा बराबर थ्री एक्स स्क्वायर और यहाँ हमारे पास हो जाएगा log of log one plus x plus हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, प्लस हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा एक्स क्यूब। फिर DIFFERENTIATION of log of log one plus x करेंगे तो वो पहले log का DIFFERENTIATION हमें रिजल्ट दे देगा log one, one upon log one plus x, फिर log वन प्लस एक्स का DIFFERENTIATION करेंगे तो वो हमें रिजल्ट दे देगा one by one plus x और वन प्लस एक्स का DIFFERENTIATION करेंगे तो वो हमें रिजल्ट दे देगा वन। अब यहाँ पे ये हमारे पास हो गया y डैश और इसका वैल्यू क्या आ गया, इसका वैल्यू हमारे पास आ गया बराबर, अगर हम एक्स स्क्वायर कॉमन ले लें तो ये हमारे पास आ गया बराबर three log of log one plus x plus यहाँ पे हमारे पास क्या है, यहाँ पे हमारे पास आ गया x Upon log one plus x और यहाँ पे है वन प्लस एक्स तो ये हमारे पास यहाँ पे वैल्यू आ गई वाई डैश की। अब हमको क्वेश्चन में क्या निकालना है? वाई डबल डैश तो वाई डबल डैश हम निकालेंगे कैसे? या हम निकालेंगे वाई डबल डैश तो सबसे पहले हम एक्स स्क्वायर का DEFFERENTIATION कर देते हैं और बाकी टर्म को कांस्टेंट मान लेते हैं। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा? ये हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा three log log one plus x plus यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा x upon one plus x log one plus x into यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा? इंटू यहाँ पे हमारे पास एक्स स्क्वायर का DEFFERENTIATION जो कि हमको क्या वैल्यू दे देगा? वो हमको वैल्यू दे देगा बराबर टू एक्स के। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे? उसके बाद हम यहाँ पे एक्स स्क्वायर को एज अ कांस्टेंट लिखेंगे और DEFFERENTIATION करेंगे अंदर वाली टर्म का तो वो हमारे पास क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा three log of log one plus x का DEFFERENTIATION करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा बराबर one by log one plus x और वन प्लस एक्स का DEFFERENTIATION log one plus x का DEFFERENTIATION आ जाएगा वन प्लस एक्स प्लस यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा? प्लस यहाँ पे हमारे पास न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर फॉर्म है, उसका DEFFERENTIATION करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा बराबर one plus x log one plus x का होल स्क्वायर यहाँ हमारे पास आ जाएगा one plus x log one plus x numerator में, और फिर DEFFERENTIATION होगा न्यूमरेटर का, जो कि हमको वैल्यू दे देगा वन माइनस हमारे पास न्यूमरेटर को कांस्टेंट रख के डिनोमिनेटर का DEFFERENTIATION जो कि हमारे पास हो जाएगा one plus x log one plus x का DEFFERENTIATION हम करेंगे। क्या है यहाँ पे दो टर्म्स है तो एक को हम कांस्टेंट मानेंगे और एक का DEFFERENTIATION करेंगे तो वन प्लस एक्स का पहले DEFFERENTIATION किया और log वन प्लस एक्स का DEFFERENTIATION किया तो ये आ गया यहाँ पे वन प्लस एक्स और log वन प्लस एक्स के अंदर वन प्लस एक्स है तो उसका DEFFERENTIATION करेंगे तो वैल्यू वन ही देगा। प्लस यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, log वन प्लस एक्स को हमने कांस्टेंट माना और DEFFERENTIATION करा वन प्लस एक्स का तो वो भी हमको वन देगा तो यहाँ केवल log वन प्लस एक्स ही हमारे पास रह जाएगा। अब हमको क्या करना है, ये जो एक्सप्रेशन है इसमें हमको वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है ऑफ ज़ीरो। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे हम ज़ीरो डालेंगे तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा log वन। log वन की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, ज़ीरो। और फिर log ज़ीरो हमारे पास क्या करेगा, ये जो टर्म बनेगी हमारे पास ये बनेगी टेंडिंग टू माइनस इन्फिनिटी। यहाँ हम डालेंगे तो यहाँ हमारे पास आ जाएगा वन, यहाँ हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो, और यहाँ जो टर्म बनेगी वो होगी टेंडिंग टू ये यहाँ पे आ जाएगा log वन और log वन हमारे पास क्या होता है? Log वन हमारे पास होता है बराबर ज़ीरो के। तो एक तरह से यहाँ पे हम देखें तो ये zero by zero undefined form हो गई। तो जब ऐसी अनडिफाइंड फॉर्म हमारे पास आती है, तब हमको क्या करना पड़ता है? तब हमको यहाँ पे लिमिट लगानी पड़ती है। तो यहाँ पे अगर हम निकालें वैल्यू किसकी? Limit x tends to zero x by log one plus x तो ये हमारे पास ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म आ रही है तो यहाँ पे हम एल हॉस्पिटल लगाएँगे। एल हॉस्पिटल में क्या हो जाता है? एल उसमें हमारे पास क्या हो जाता है? यहाँ पे हम लिमिट में x tend to zero रखते हैं और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का DEFERENTIATION कर देते हैं। तो यहाँ पे न्यूमरेटर का DEFERENTIATION आ जाएगा वन, डिनोमिनेटर का DEFERENTIATION आ जाएगा one upon one plus x, और यहाँ पे ये जो डिनोमिनेटर है अब न्यूमरेटर में चला जाएगा। वन प्लस एक्स का भी DEFERENTIATION होगा पर उसकी वैल्यू हमारे पास वन ही आएगी, तो इसलिए वो हम यहाँ लिख नहीं रहे हैं। तो ये हमारे पास आ जाएगा limit x tends to zero x plus one, अब यहाँ ज़ीरो डालेंगे तो वैल्यू आ जाएगी वन। तो यानी ये जो एक्सप्रेशन है हमें क्या वैल्यू दे देगा, ये हमें वैल्यू दे देगा बराबर वन। अब क्योंकि ये माइनस इन्फिनिटी की तरफ टेंड कर रहा है ये वाला एक्सप्रेशन, पर ये यहाँ पे x है जो कि कंप्लीट ज़ीरो है या एग्जैक्ट ज़ीरो है, तो ज़ीरो इंटू अगर टर्म होती है टेंडिंग टू ज़ीरो तो ये जो वाला एक्सप्रेशन है ये हमें रिजल्ट दे देगा बराबर ज़ीरो के। नेक्स्ट हम बात करें जो हमारा दूसरा एक्सप्रेशन है, तो यहाँ भी हमारे पास एक स्क्वायर है, तो ये हमारे पास एक कंप्लीट ज़ीरो दे देगा। अब अंदर देखते हैं क्या टर्म बन रही है। अंदर देखेंगे तो ये यहाँ वन बाय ज़ीरो टर्म बन रही है, और यहाँ पे क्योंकि ये लॉग है तो ये यहाँ पे ज़ीरो टर्म बन रही है, तो ये zero by one log one plus x, तो एक तरह से ये यहाँ पे टर्म टेंडिंग टू इन्फिनिटी है। और यहाँ पे भी अगर हम देखें तो कुछ इस तरह से ही हमारे पास टर्म्स बनेगी, पर क्योंकि बाहर हमारे पास कंप्लीट ज़ीरो टर्म है तो जब भी हमारे पास कंप्लीट ज़ीरो और कोई टेंडिंग टू इन्फिनिटी या टेंडिंग टू ज़ीरो ऐसी टर्म से हमारे पास जब भी मल्टीप्लिकेशन होगा तो एक कंप्लीट ज़ीरो उसको ज़ीरो कर देगा। तो कहने का मतलब क्या हुआ फ्रेंड्स, मेरे समझाने का यहाँ पे यही मतलब है कि जो y डैश ज़ीरो है वो ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि ज़ीरो प्लस ज़ीरो, क्योंकि जो दोनों टर्म्स है उनके बाहर एक कंप्लीट ज़ीरो फॉर्मेट है, तो वो जो अंदर जो भी हमारे पास एक्सप्रेशन बन रहा होगा उसको ज़ीरो कर देगा, चाहे वो टेंडिंग टू इन्फिनिटी हो। अब टेंडिंग टू इन्फिनिटी होती है इसका मतलब हमको एग्जैक्ट वैल्यू तो नहीं पता, पर इन्फिनिटी तो डिफाइंड है नहीं, पर कभी भी वो एग्जैक्ट ज़ीरो से मल्टीप्लाई होगी तो वैल्यू हमारे पास आ जाएगी बराबर ज़ीरो।
अगर हमारे पास टर्म्स होती है एग्जैक्ट ज़ीरो की जगह टेंडिंग टू ज़ीरो तो हमें कई सारे ऑपरेशन लगाने पड़ते, पर क्योंकि हमारे पास यहाँ पे एक फैक्टर है जो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का फैक्टर है और यहाँ जो टू एक्स का फैक्टर है वो एग्जैक्ट ज़ीरो टर्म्स है और एग्जैक्ट ज़ीरो कभी भी किसी टेंडिंग वाली टर्म से मल्टीप्लाई होता है तो रिजल्ट हमेशा ज़ीरो आता है। तो यहाँ पे हमारे पास y double dash is equal, y double dash at zero हमारे पास आ जाएगा equal to zero. I hope this solution is helpful to you. Thanks for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।